हल्दी की कीमतों ने छुआ आसमान। दरअसल तमिलनाडु के इरोड जिले में हल्दी इक्कीस हजार तीन सौ उनहत्तर रुपये प्रति किलोग्राम के दाम पर पहुँच गई है। किसी को समझ नहीं आ रहा कि आखिर इस पीले रंग के मसाले में ऐसा कौन सा सोना मिल गया जो इसके दाम में इतना इजाफा हो गया। व्यापारियों के मुताबिक इस सीजन के लिए हल्दी की आवक पिछले महीने से शुरू हो गई थी। शुरुआत में नीलामी कीमत पंद्रह हजार रुपये प्रति क्विंटल थी। हालाँकि तीन हफ्तों के अंदर ही कीमत इक्कीस हजार रुपये प्रति क्विंटल तक बढ़ गई और उम्मीद की जा रही है कि आने वाले समय में इसमें और इजाफा हो सकता है। इरोड हल्दी व्यापारी और गोदाम मालिक संघ के सदस्यों का कहना है कि कर्नाटक, इरोड और अन्य जिलों से ताज़ा हल्दी की आवक मार्च में भी कम बनी हुई है। उन्होंने हल्दी की आसमान छूती कीमतों के लिए चालू वर्ष में खेती की अवधि के दौरान गंभीर सूखे की आशंका को जिम्मेदार ठहराया है। उनका कहना है कि देश भर के बाजारों में ताज़ा हल्दी की आवक कम बनी हुई है। कम आवक और खेती में समस्याओं के बीच हल्दी की कीमतें पहले से उछाल के साथ रिकॉर्ड ऊंचाई पर पहुँच गई हैं। मांग में बदलाव और उत्पादन में उतार चढ़ाव के बावजूद हल्दी के ग्लोबल कारोबार में अभी भारत का दबदबा कायम है, जो भारत की गति को दिशा दे रहा है। हल्दी की मौजूदा कीमतें अप्रैल 2023 के छह हज़ार चार सौ बावन के निचले स्तर के मुकाबले 205 फीसद ज़्यादा है। कीमतों में यह बढ़ोतरी ताजी हल्दी की आवक में कमी और खेती के रकबे को लेकर अनिश्चितता के कारण देखने को मिली है। इस साल उत्पादन में कम से कम 30 से 35 फीसद की गिरावट आई है और प्रतिकूल मौसम के कारण हल्दी की पैदावार प्रभावित हुई है। ताजी हल्दी की आवक अनुमान से काफी कम है। मुख्य रूप से धर्मपुरी, कर्नाटक और इरोड जिले के कुछ क्षेत्रों से ही आवक हो रही है। देश भर में हल्दी की खेती के रकबे में 30 फीसद की गिरावट दर्ज की गई है और इसकी प्रति हेक्टेयर पैदावार में भी कमी देखने को मिली है, जिससे हल्दी उत्पादन का पूर्वानुमान कम हो गया है। वहीं कोविड के बाद भारतीय हल्दी की कीमतों में बढ़ोतरी के कारण भी प्रमुख आयातक देशों की मांग में कमी देखी गई है। हालाँकि हल्दी के वैश्विक उत्पादन में भारत की हिस्सेदारी 80 फीसदी तक बनी हुई है। बाकी हल्दी उत्पादक देश कम कीमतों पर अपना माल बेच रहे हैं। कारोबार में कमी, बढ़ती निर्यात मांग और नई फसल की गुणवत्ता में कमी के कारण हल्दी की कीमतों को मजबूत सपोर्ट मिलने की उम्मीद है। वहीं कटाई में देरी और कम पैदावार भी कीमतों में तेजी की वजह बने हुए हैं। साल 2023-24 के सीजन के लिए भारत की कुल सप्लाई चौरानवे लाख चार हजार बोरी रहने का अनुमान है। हल्दी के उत्पादन में 60 लाख बैग की गिरावट आई है। इसके बावजूद खपत में बढ़ोतरी का अनुमान है। निर्यात में बढ़ोतरी के बावजूद हल्दी की मांग सप्लाई से अधिक होने की उम्मीद की जा रही है, जिससे स्टॉक में कमी आएगी। आपको बता दें कि साल 2023-24 सीजन के लिए हल्दी की कीमतों का अनुमानित दायरा एक छोटे पैटर्न को दर्शाता है। वर्तमान में कीमतें उन्नीस हज़ार के स्तर से ऊपर चल रही हैं। तकनीकी रूप से मामूली ओवरबोट जोन के साथ सप्लाई दबाव के चलते कुछ मुनाफा वसूली देखी जा सकती है, लेकिन अप्रैल से जून तक कीमतें इक्कीस हज़ार सात सौ से पच्चीस हज़ार तक के स्तर पर रहने की उम्मीद है। हालाँकि जुलाई में कीमतों में थोड़ी नरमी आ सकती है। बाजार जानकार मान कर चल रहे हैं कि आगे कीमतें इक्कीस हज़ार से लेकर पच्चीस हज़ार के दायरे में घूम सकती हैं और इसके बाद अगस्त में कीमतें नीचे आ सकती हैं, जो नई फसल की आवक और मौसमी बदलाव और उपभोक्ता प्राथमिकताओं के बदलाव जैसे कारणों के चलते हो सकता है। Bureau report, market times TV.